कपिल श्रीवास्तव जी, समाजवादी पार्टी क्या UCC का विरोध कर रही है? यही स्टैंड है समाजवादी पार्टी का, अब तक जो हमने आपके नेताओं के बयान सुने हैं।
देखिए विशाल जी, समाजवादी पार्टी ये कहती कि जो हमारा 21वां विधि आयोग गठित हुआ था, उसने जो अपनी रिपोर्ट लिखी थी, हम उसके साथ हैं और उसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि UCC से बेहतर होगा कि प्राइवेट लॉज का संहिताकरण करना। क्यों? उसका दो कारण बताया गया विशाल जी, कि ये जो है भेदभाव को केवल दर्शाता है, इसलिए आप संहिताकरण करके उस भेदभाव को दूर कर सकते हैं। और जहां तक आर्टिकल 44 की बात है, इतना ही प्रेसेस था अगर, तो हमारी संविधान सभा ने क्यों नहीं लागू कर दिया उसको मूल अधिकारों में रखकर? क्यों आर्टिकल 44 के अंदर? और एक बड़ी बात, क्यों आखिर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जो UCC को लाना चाहते थे, उन्होंने अंत में यह कहा कि आगे आने वाली सरकारें प्रयास करेंगी कि वो कॉमन सिविल कोड लागू करें, लेकिन अगर कोई सरकार बिना किसी सहमति के और इसे जबरन लागू करती है तो ये उस सरकार का पागलपन होगा। साथ ही इसमें जो लीगल इम्प्लीकेशंस थी वो आर्टिकल 25 से लेकर 28 जो निलंबित हो रही हैं, उन जिन पर प्रभाव पड़ेगा उनका वैल्यू क्या होगा, ये तो बैठे हुए वाजपेयी साहब, हम दोनों मिलकर डिस्कस करेंगे इसे, बिल्कुल डिस्कस करेंगे और आपके ही पे डिस्कस करेंगे।
अच्छा कपीश जी, क्या क्या विधि आयोग के पास आपकी पार्टी भी जा रही है अपने सुझाव देने के लिए? क्योंकि विधि आयोग ने सभी से सुझाव मांगे हैं।
हमने हम हाँ, एक नागरिक से भी मांगा है, एक नागरिक होने के नाते, एक प्रवक्ता होने के नाते मैंने स्वयं दिया है और मैंने इस बात को कहा, मैंने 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 अपना व्यक्तिगत सुझाव भेजा है और वो यह है कि UCC से बेहतर होगा कि पर्सनल लॉज का संहिताकरण करना, क्योंकि जो हमारी विधि आयोग 21वें ने मेहनत की थी और उस पे जो है बी एस चौहान साहब के जो पूर्व हमारे न्यायमूर्ति थे उनके उस पर बनी थी कमेटी, उसके सुझाव को मानते हुए हम उनके साथ
जी, मैं इसीलिए पूछ रहा हूं, क्या सुझाव दिया है आपने? क्या सुझाव दिया आपकी पार्टी का क्या सुझाव गया है विधि आयोग के पास? जी, तो यानी आप UCC का विरोध कर रहे हैं कपीश जी, UCC का विरोध कर रहे हैं।
हम हम 21वीं विधि आयोग की रिपोर्ट की संस्कृति को लागू करने की वकालत करते
चलिए, एक मैं ए के वाजपेयी जी के पास चलता हूं। ए के वाजपेयी जी, कई पार्टियां विरोध में हैं, कई पार्टियां सहमति जता रही हैं, congress अपना रुख साफ नहीं कर रही है। क्या लगता है मॉनसून सत्र में आ जाएगा? क्योंकि अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखें, जो 5 अगस्त की तारीख है वो काफी दिलचस्प हो चुकी है पिछले कुछ सालों में। क्या 5 अगस्त माना जाए कि uniform civil code आएगा? ए के वाजपेयी।
अब ये तो बीजेपी के प्रवक्ता ज़्यादा बढ़िया बता पाएंगे कि भाई ला रहे हैं कि नहीं ला रहे हैं। देखिए, संविधान के आर्टिकल 44 में बड़ा क्लियर लिखा है कि सरकार को इसको लाना होगा, uniform civil code को लाना होगा।
और सरकार के जो बीजेपी की वर्तमान सरकार है इनके मैनिफेस्टो में भी है, ये कोई आज की डिमांड नहीं है। तो जब सरकार पावर में है और सरकार की मंशा है और सरकार के मैनिफेस्टो में है तो उनको लाना चाहिए। अब इसमें जो परेशानी आ रही है, जब ऐसे ऐसे आप पूछ रहे हैं हाँ या ना, परेशानी सिर्फ यही आ रही है कि ड्राफ्ट तो चाहिए ना किसी चीज़ का, मतलब ड्राफ्ट अगर आ जाएगा तो फौरन यस और नो में जवाब आने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि विधि आयोग में भी अभी ड्राफ्ट नहीं है, प्लीज ड्राफ्ट नहीं है अभी कि क्या उसमें ऐड कर।
जी। हम्म। हम्म।
देखो अल्टीमेटली 44 सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल है वो मेन है और वो बाध्यता भी एक तरीके से वो कहता है कि इंश्योर करेंगी सरकारें कि uniform civil code बने।
हम्म। जी। आ, लेकिन लेकिन ए के वाजपेयी जी, जो सूत्रों के हवाले से खबर आई उत्तराखंड के UCC ड्राफ्ट को लेकर, अगर हम उसको एक आधार बनाकर देखें जो UCC का ड्राफ्ट है उत्तराखंड में, जैसे शादी के लिए बढ़ेगी लड़कियों की उम्र सीमा, ग्रेजुएट होने के लिए उम्र सीमा बढ़ेगी, शादी का रजिस्ट्रेशन जरूरी होगा, बिना रजिस्ट्रेशन सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं, तलाक के लिए पति पत्नी को समान आधार, बहुविवाह हलाला इद्दत पर पाबंदी, लड़कियों को लड़कों के बराबर हिस्सा, लिव इन डिक्लेरेशन माता पिता को सूचना जरूरी, पत्नी पति पत्नी में विवाद पर ग्रैंड पेरेंट्स को कस्टडी, जनसंख्या नियंत्रण के लिए बच्चों की संख्या होगी तय। इस तरह के जो सूत्रों से खबर आ रही है इस ड्राफ्ट को लेकर, क्या आपको लगता है कि जो इस पर ड्राफ्ट आएगा वो इसके इर्द गिर्द होगा, या UCC जिसकी चर्चा हो रही है वो इसके इर्द गिर्द होगा? ए के वाजपेयी जी।
नहीं, देखो देखो हम साफ बात रखने में जरा अच्छा विश्वास रखते हैं।
जी जी, मैं इसीलिए आपसे पूछ रहा हूं।
अगर उत्तराखंड वाला ड्राफ्ट आ, आता है, यस, अगर उत्तराखंड वाला ड्राफ्ट आता है जो सूत्र बता रहे हैं, जो हमें भी जानकारी है, तो उसमें किसी को कोई ऐतराज हो ही नहीं सकता और ना कोई ऐतराज करेगा।
जी।
लेकिन दिक्कत यहाँ नहीं है। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं देता हूँ, और ये खाली मुस्लिम धर्म के लोगों को ही अफेक्ट नहीं करेगा, प्लीज हमारे हिंदू समाज के लिए भी बहुत बढ़िया ये।
जी। हम्म।
आप अगर तमिलनाडु में चले जाएंगे तो तमिलनाडु में मामा जो है अपनी भांजी से शादी कर सकता है और किया जाता है, ये वहाँ परंपरा है। अब ये परंपरा भारत के प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव ने भी लागू की थी, तो उस स्थिति उस कोड में क्या बनेगी? हिंदू हिंदू कोड भी खत्म हो जाएंगे, मुसलमानों का शरीयत एक्ट भी खत्म हो जाएगा। मतलब ये थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है। हम तो सरकार के साथ हैं, लेकिन जैसे ही ड्राफ्ट अभी Ajay alok बैठे हैं, Ajay alok जी अगर ये कह दें कि ड्राफ्ट आ गया है तो हम बिल्कुल उनकी बात से सहमत हो जाए कि हाँ जी बताओ हाँ या ना।
जी।
लेकिन जब तक ड्राफ्ट नहीं आएगा, ड्राफ्ट के कौन से पैरे में किसको ऑब्जेक्शन है किसको नहीं है, ये कैसी बात तय होगी भाई?
जी।
Zee News.